दोस्तों अभी मैं आप लोगों के साथ बात करने वाली हूँ एक प्रोडक्ट की यह है आयूत वेदा का अलोवेरा जिल और इसकी पैकेजिंग अप देख लीजे कुछ इस तरह से है और इसे हम लें आनलाइन परजेस किया है और सबसे अच्छी बात यह है कि इसकी जो पंच के अच्छी बाक्स में और इसके बारे में चले डिटल में जान लेते हैं कि यह किस तरह का है क्या है यह वाकniejsze है या फिर नहीं तो इसके बारे में डीटेल से अब हम लोग जानेंगे और यह जो अलोवेरा जेल है यह 95% और इसनल है, मिन्स नेचरल है, ऐसा इहां पर इन लोगों ने मेंशन किया है, और इसमें नीम तथा तुलसी मिला हुआ है, और साथ ही इसमें ककंबर भी मिला हुआ है, मिन्स इस प्रोड़क्ट के जो मैनिफेक्ट्चर है, वो है, एमील फार्मा, तो इनका कहना है कि 95% इसमे एलोवेरा जेल है, और इधर जो 5% बचा है, उसमें नीम, तुलसी और ककंबर मिला हुआ है, और यह जो एलोवेरा जेल है, यह है फेस, बॉड़ी और हेर के लिए, तो आप अगर इसका यूज करना चाहती है, तो आप इसे फेस पर लगा सकती है, बॉड़ी पर लगा सकती है, अधर आप इसे हेर पर भी लगा सकती है, या फिर आप कोई नेचुरल इंग्रेंट्स वगरा बनाती है, डिय वगरा बनाती है, तो आप इससे भी उसमें मिलाकर यूज कर सकती है, जैसे कि आप उपटन लगाती है, या फिर फेस में कोई फेस मास्क लगाती है, या फि प्रिप्रम हार्स केमिकल्स है सुथे प्रोटेट्स मॉस्टराइजस है और यह जो पैकेट मेरे हाथ में है यह ट्यूब 150 ग्राम का है 150 ग्राम 99 रुपेज में मिल रही है और इसमें कोई शिपिंग चार्ज भी नहीं लगा है मिल्स यह मुझे बहुत ज्यादा ही सस्ता लगा है और इसके मैंने चार पैकेट मंगवा लिये हैं तो इसके बारे में और यहां पर लिखा है कि यह लाइट वेटेड है ननिस्टिक की फॉर्मूला के साथ है तथा पारबीन फ्री है सल्फेट फ्री है सीलिकन फ्री है आर्टिफीसियल कलर से भी फ्री है यह और आयरवेद आयरवेदा प्योर अलोवेरा जेल इस नरेशिंग ब्लेंड आफ सूथिंग अलोवेरा पॉल्प एक्स्ट्रेक्ट आफ नीम तुलसी इस इस्टैंटली बोस्ट स्कीन हैड्रेशन एंड रिवाइब्स डी हैड्रेट सेल्स तो यह जो प्रोडक्ट है यह जो अलोवेरा जेल ह आयुत वेदा का तो इसे अगर आप यूज करती है तो आपके स्कीन को अलोवेरा के साथ साथ नीम और तुलसी के भी फायदे मिलेंगे और स्कीन आपके हाइड्रेट्स होंगे और जो भी डिहाइड्रेट्स सेल्स वेगर हैं उससे यह हटाएगा दे यूनिक एसेंस ऑफ क तो यह आपके स्कीन को फेस को और हेयर को हेलती रखेगा और उसके बाद यहाँ पर इसके कॉंपोजिशन दिये हुए हैं इच हंड़ेड ग्राम्स में क्या-क्या इसमें कॉंपोजिशन है दिया हुआ तो बहुत ही इसमें मुझे बहुत कम चीज दिख रहा है जैसा कि अलोवेरा पल्प लिखा हुआ है कि इसमें 95 ग्राम्स में 95 ग्राम्स में 95 ग्राम्स अलोवेरा का पल्प दिया हुआ है और कलर जो है कलर में इसमें क्लोरोफिल डाला हुआ है फ्रेग्रेंस में ककंबर का फ्रेग्रेंस दिया हुआ है यूजेस बेनिफिट्स दिये हुए ह अगर आपको अपने skin को soft बनाना है, hydrates बनाना है तो आप इसका यूज़ कर सकती है उसके बाद है for body, nourishes skin, heals, damage and relieves itching अगर आपको body में itching वेगर है या और भी किस तरह की problem है तो आप इसका यूज़ कर सकती है हम लोग घर में भी aloe vera का अगर plant रहता है तो हम लोग उसके pulp को लगाते ही है और गर्मी के दिनों में तो कुछ जादा ही aloe vera का use किया जाता है for hair, instantly moisturize scalp and hair reduces dandruff, ensures smooth and shiny hair as directed by the physician तो अगर आपके hair में dandruff है और आप अपने hair को shiny बनाना चाहते हैं scalp को आप moisturize करना चाहते हैं तो आप इस product का use कर सकते हैं और directions for uses में दिया है apply gently over your face, body, scalp and hair spread evenly and massage until absorbed completely or as directed by the physician तो आप इसा अगर फेस में लगा रहे हैं तो इसे तब तक मसाज करें जब तक की you your skin में absorb न कर जाये, या फिर आप अपने body पर लगा रहे हैं तो भी आप इसे मसाज करें अगर आप इसे बालों में लगाना चाहते हैं तो इस scalp आप इसे दीरे-दीरे या फिर आपके डॉक्टर जयसे रिसक्राइब करें वैसा आप करें क्योंकि यह जो प्रोडक्त है आपको कॉस्मेटिक के दुखान में मिली log जाएंगे यह आपको मेडिकल शोप में भी मिलेंगे और यह made in India प्रोडक्ट है और इसके बारे में अगर आप जादा जानकारी लेना चाती है तो इसके customer care number दिये हुए है इसके email address दिये हुए है इसके website दिये हुए है तो यह आराम से लंबे समय तक भी चल सकता है इधर से यह open होने वाला और इसका use किया गया है मैंसा आपको लग रहा होगा कि यह इतना ही रहता है packet में तो नहीं यह थोड़ा सा use भी किया हुआ है और इसके और भी packet हमने मंगवाए है सौरी यह निकल भी गया भी यह इस तरह क देख लिजे ग्रीन कलर का वाकई में यह लग रहा है कि औरिजनल ही है जैसा कि मैं इसे दिख़़ा पा रही हूं दोस्तों उमीद है कि आज का वीडियो अच्छा लगा होगा वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज आप इस वीडियो को लाइक कीजेगा चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को कर लेजगा सब्सक्राइब बेल आइक आउन को कर देजगा हिट आज आप लोगों ने इस वीडियो को दे आप सभी को मेरा तही दिल से शुक्रिया